आज हम इस वीडियो में आंवला के फ़ायदे के बारे में जानकारी लेंगे। आंवला आँखों के लिए, बालों के लिए, पेट के लिए, आंवला स्किन के लिए, डाइजेशन के लिए, आंवला एनर्जी के लिए रसायन माना जाता है। रसायन आयुर्वेदा में उसको बोलते हैं जिससे हमारी उम्र लंबी होती है। आंवला को इंग्लिश में Indian gooseberry बोलते हैं। आंवला का साइंटिफिक नेम है फाइलेंथस एम्ब्लिका। अगर हम बात करें आंवला में कितनी कैलोरीज होती हैं तो 100 ग्राम आंवला में 58 कैलोरीज होती हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट 13 ग्राम, इसमें फैट काफ़ी कम होता है 0.1 ग्राम, फाइबर काफ़ी ज़्यादा होता है 3.4 ग्राम। आंवला में सबसे फ़ायदे वाली चीज़ है वो है विटामिन सी। अगर आप 100 ग्राम आंवला खाते हैं, कम से कम सात आठ दिन का विटामिन सी एक ही समय में पूरा हो जाता है। अगर आप 10 से 15 ग्राम आंवला रोज़ खा लेते हैं तो विटामिन सी की डिफिशियंसी पूरी हो जाती है एक दिन की। आंवला एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग एजेंट है। एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग का मतलब है, इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे कि आपने बहुत से लोगों को देखा होगा जो अपनी उम्र से ज़्यादा के लगते हैं, समय से पहले बूढ़े लगने लगते हैं, उनकी स्किन पर कोई ग्लो नहीं रहता है, उनकी बॉडी के अंदर कोई एनर्जी नहीं रहती है या फिर स्टेमिना नहीं रहता है, समय से पहले बूढ़े होने लगते हैं, चेहरे पर झुर्रियाँ आपको देखने को मिलती हैं। तो वो लोग जिनको इस तरह की फीलिंग आती है तो उनको आंवला अपनी रेगुलर डाइट में लेना चाहिए। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण ये रेजिस्टेंस अगेंस्ट डिजीज़ होता है और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा देता है। इसमें पैक्टिन होता है और इसमें फ्लेविनॉइड्स होते हैं, ये दोनों कोलेस्ट्रॉल कम करने का काम करते हैं। आंवला में साइटोकाइनिन्स होते हैं जैसे कि जियाटिन, आर न्यूक्लियोटाइड, राइबोन्यूक्लियोसिडेज और भी कई तरह के साइटोकाइनिन्स लाइक सब्सटेंस होते हैं जो हमारी बॉडी की रेजिस्टेंस पावर को बढ़ाते हैं और ब्लड प्रेशर कम करने में भी मदद करते हैं, आर्थराइटिस में भी मदद करते हैं और भी कई सारे आंवले के फ़ायदे हैं। यहाँ तक कि च्यवनप्राश में भी मेजर कंपोनेंट आंवला का होता है और आयुर्वेदा के त्रिफला में भी इसका यूज़ होता है। और आंवला को बहुत सी बीमारियों के अंदर एज अ मेडिसिन यूज़ किया जाता है और इसमें आयरन, विटामिन सी और कैल्शियम का बहुत ही रिच सोर्स होता है। अब आंवले को आप कई तरह से ले सकते हैं, उसका जूस बना के या फिर उसको सुखा के ड्राई करके उसका murabba बना के पाउडर के फॉर्म में भी इसका उपयोग कर सकते हैं या फिर कई लोग इसका अचार के फॉर्म में इसको लेते हैं। अगर आपको आंवले के बारे में ये जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे से भी आपको और इस तरह की वीडियो और जानकारियाँ मिलती रहें।